गुड मॉर्निंग बच्चों, आज का हमारा सब्जेक्ट है इंग्लिश। लास्ट टाइम जब इंग्लिश का सब्जेक्ट था तो हमने सीखा था Q E double N queen, उसके बाद आता है आर ओ ए सी रोज। तो सबसे पहले आपको ये वर्कशीट को ट्रेसिंग करना है, उसके बाद हम लिखेंगे नोटबुक। ओके, तो ये देखो ये है आर ओ ए सी रोज। तो ट्रेसिंग करेंगे हम यहाँ से स्टार्ट, पहले यहाँ से जाएंगे नीचे लाइन, फिर सर्कल बना के ऊपर, फिर एक सेमी सर्कल और फिर वहां से ऐसे कर्व। तो ये बन जाएगा हमारा R O A C रोज। क्या बन जाएगा? R O A C rose. इस तरह से आपको ट्रेसिंग करना है, R O A C rose, R O A C rose, R O A C rose. इस तरह से आपको बोलते जाना है और लिखना है R O A C rose, R O A C rose. Okay, इस तरह से फुल वर्कशीट आपको कंप्लीट करनी है। उसके बाद हम लिखेंगे नोटबुक में। तो ये देखो बच्चों, ये है हमारी नोटबुक में मैंने ऊपर की टू लाइंस में आर लिख दिया है, नीचे आपको खुद लिखना है। तो सबसे पहले हमें रेड लाइन से ये ब्लू लाइन तक की एक ट्रेसिंग स्टैंडिंग लाइन करनी है, फिर वहां से सर्कल बना के फिर से ऊपर जाना है, फिर ये ब्लू लाइन तक हमें बनाना है सेमी सर्कल, उसके बाद नीचे ऐसे कर्व। सिर्फ और सिर्फ ऊपर की टू लाइंस में ही लिखेंगे, नीचे की लास्ट लाइन में बिल्कुल भी लिखना नहीं है। और बोलते जाना है R O A C rose, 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 R O A C rose. Okay, इस तरह से ये फुल पेज आपको कंप्लीट करना है। उसके बाद हम लिखेंगे टेक्स्ट बुक में। तो ये देखो बच्चों, ये है हमारी टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 48 एंड 49। पेज नंबर 48 पे सबसे पहले हमें दिया है आर, आर फॉर रैबिट, फिर आर फॉर रोज, फिर बाजू के पेज में R for ring and R for rocket. तो सबसे पहले पेज नंबर 48 पे ऊपर की 3 लाइन से उसमें आपको ट्रेसिंग करना है, फिर नीचे की 3 लाइन से उसमें आपको खुद लिखना है और लास्ट में अपर कर्सिव और लोअर कर्सिव का आर दिया है उसे आपको करना है ट्रेसिंग। तो चलो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं ट्रेसिंग। तो यहाँ से पहले एक स्टैंडिंग लाइन, फिर सर्कल बना के ऊपर, फिर सेमी सर्कल और फिर वहां से ऐसे कर्व। तो ये बन जाएगा हमारा R O A C rose, R O A C rose, R O S E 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 rose. Okay, इस तरह से नीचे की टू लाइन से वो भी आपको ट्रेसिंग करनी है। फिर यहाँ पे खुद लिखना है इस तरह से, ऐसे कर्व करके सेमी सर्कल बना के ऐसे कर्व, पहले स्टैंडिंग लाइन, फिर सर्कल बना के ऊपर, फिर सेमी सर्कल और फिर वहां से ऐसे कर्व। तो ये बन जाएगा आपका R O S E rose, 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 R O S E rose. Okay, इस तरह से नीचे की टू लाइन से वो भी आपको कंप्लीट करनी है। फिर यहाँ पे आपको अपर कर्सिव का आर अभी हमने ऊपर ट्रेसिंग किया उसी तरह से ट्रेसिंग करना है। और लोअर कर्सिव का आर यहाँ से स्टार्ट करके सर्कल बना के ऐसे कहो, फिर दूसरा कहो। ओके, तो ये बन गया हमारा अपर कर्सिव का आर और ये बन गया हमारा लोअर कर्सिव का R. R O S E rose बोलते जाना है और ये दोनों आर है आपको ट्रेसिंग करने हैं। ओके, ऐसा सेम टू सेम अब बाजू के पेज नंबर 49 पे भी दिया है, वो भी आपको कंप्लीट करना है। फिर इन सब के फोटोज खींच के मुझे सेंड करना है। Okay, bye bye.